ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। मित्रों, पौराणिक कथाओं की अगर हम सभी माने तो माता पार्वती ने भगवान शिव से एक बार पूछ लिया था कि आप कौन सी वस्तु से सबसे ज़्यादा प्रसन्न होते हैं, और महाशिवरात्रि आ रहा है तो हम सभी प्रसन्न करना चाहते हैं भगवान शिव को, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो भगवान शिव को नहीं चढ़ाई जाती हैं। हम प्रसन्न करने के लिए चढ़ाने जाते हैं और पता चलता है कि भगवान शिव उससे प्रसन्न ही नहीं होते हैं। तो ऐसी चीज़ों के बारे में जानना जरूरी है कि वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिन्हें हमें भगवान शिव को नहीं चढ़ाना चाहिए। और बात करें तो भगवान शिव ने माता पार्वती से कहा था कि जो भक्त उनके लिए श्रद्धा भाव से व्रत करते हैं उनसे वो सबसे अधिक प्रसन्न होते हैं। इस दिन श्रद्धालु अपनी मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए शिवालयों में जलाभिषेक और पूजा अर्चना करते हैं और भगवान शिव को प्रसन्न करने का प्रयास करते हैं। यानी कि इस बार हम बात करें तो महाशिवरात्रि का पर्व जो है 2022 में 1 मार्च को है। जी हाँ, दिन मंगलवार का है। और पूजा के लिए शुभ मुहूर्त क्या है और पारण का मुहूर्त क्या है, ये सब हमने दूसरी वीडियो में बताया है। फिर भी आपको बता देते हैं कि पारण की बात करें तो वो 2 मार्च को छः बजकर के छियालीस मिनट के बाद से प्रारंभ हो जाएगा, पारण आप कर सकेंगे। और पूजा का जो समय है उसके लिए तो एक विशेष वीडियो हमने इसी चैनल पर बनाया हुआ है, उसे आप जरूर देखिएगा। साथ ही इस वीडियो में ये भी बता देंगे कि अभिषेक के लिए जो थाली सजाइएगा उसमें पूजा के लिए क्या-क्या चाहिए होगा। लेकिन उससे इम्पोर्टेंट आपको पहले ये बता दें कि शिवलिंग पर हमें कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें भूल से भी नहीं चढ़ानी चाहिए, नहीं तो भगवान शिव प्रसन्न होने की जगह पर उससे प्रसन्न नहीं होते हैं। शास्त्रों में वर्णन है कि भगवान शिव को कभी भी तुलसी पत्र अर्पित नहीं करना चाहिए। भगवान शिव को तुलसी अर्पित करने से वे अप्रसन्न होते हैं, ना कि प्रसन्न, यानी कि नाखुश होते हैं। आजकल कुछ लोग पैकेट वाला दूध भी चढ़ा देते हैं। देखा होगा आपने कि मिलता है पैकेट वाला तो वहीं चढ़ाते हैं, लेकिन पैकेट वाले दूध के पहले तो शुद्धता की गारंटी नहीं होती है, आप सभी जानते हैं। तो उससे अच्छा है कि आप श्रद्धा भाव से पूजा कर लीजिए, लेकिन पैकेट वाला दूध ना चढ़ाइए तो ज़्यादा बेहतर है। पूजा आप ऐसे श्रद्धा से और मन से कर लेंगे तो शिव जी खुद ही कह रहे हैं कि वो सबसे ज़्यादा प्रसन्न होते हैं। साथ ही साथ इस बात का भी ध्यान रखिए कि शिवलिंग पर ठंडा और गंगा जल मिला हुआ दूध ही चढ़ाइए। ये नहीं कि दूध को आपने उबाल लिया इसके बाद चढ़ा रहे हैं। चंपा या फिर केतली के फूल को अर्पित मत कीजिए भगवान शिव को। साथ ही साथ शिवरात्रि के दिन टूटे हुए चावल यानी कि खंडित अक्षत भी भगवान शिव पर नहीं चढ़ाना चाहिए। कटे फटे बेलपत्र मत चढ़ाइएगा। इसके साथ ही शिवलिंग पर कुमकुम का तिलक भी मत लगाइएगा।
अवघड़दानी है ये, ये निषेध होता है। हालांकि माता पार्वती और भगवान गणेश की मूर्ति को कुमकुम का टीका आप लगा सकते हैं। चतुर्दशी तिथि के स्वामी भगवान भोलेनाथ यानी कि स्वयं भगवान शिव हैं, इसीलिए प्रत्येक महीने के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को मासिक शिवरात्रि के तौर पर भी माना जाता है और मनाया जाता है। तो अब सवाल ये है कि ये चीज़ें तो नहीं चढ़ानी है, तो हमारा ये फ़र्ज बनता है कि आपको ये भी बता दें कि जो अभिषेक के लिए थाली सजाइएगा उसमें क्या-क्या रखिएगा। तो आइए ये भी जान लेते हैं। वैसे तो महाशिवरात्रि के दिन की तैयारी पहले ही आप कर लेते होंगे, लेकिन अगर आप कुछ भी भूल रहे हैं तो इस वजह से हम आपको बता दे रहे हैं ताकि आप नोट कर लीजिए, पहले से चढ़ा करके रख लेंगे अभिषेक के लिए थाली तैयार करके। सबसे पहले आपको दूध लेना है, लेकिन ध्यान रखिएगा पैकेट वाला नहीं, जो नहीं मिले वो मत लीजिए, लेकिन जो लीजिए वो शुद्ध लीजिए। आजकल तो एक विडंबना ये है कि आप जाइए बाजार में पूछने के लिए कि घी दे दीजिए, तो वो बोलेंगे कि कौन सा, पूजा वाला और खाने वाला। मतलब कमाल है, भगवान के लिए तो और अच्छा चाहिए ना, शुद्ध चीज़ें चाहिए ना। लेकिन जो भी है, चलिए आगे बढ़ते हैं और आपको हम बताते हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें थाली में अच्छी होती हैं। हमारे घर मेहमान आए या हमारे जो आराध्य हैं उनको हम सबसे बेस्ट चीज़ें देंगे, ये तो स्वाभाविक सी बात है। तो दूध के साथ आप दही, चीनी, चावल और गंगा जल, बेलपत्र, फल, फूल, कच्चे चावल, सफ़ेद तिल, खड़ा मूंग, जौ, सत्तू, धूप बत्ती, चंदन, शहद, घी, इत्र, केसर, धतूरा, रुद्राक्ष, गन्ना या उसका रस और भस्म को पूजा की थाली में जरूर शामिल कीजिएगा। ध्यान रखिएगा, जरूर तो जरूर जोड़ा हमने, लेकिन अगर आपको लगे कि इनमें से कोई चीज़ आप शुद्ध नहीं ले पा रहे हैं, वो गलत है, आपको भरोसा नहीं, तो ज़रूरी नहीं है उसको चढ़ाना। ज़रूरी ये है कि आपके अंदर श्रद्धा भाव हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। पूर्ण श्रद्धा है तो पूजा कीजिए, श्रद्धा नहीं है तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको पूजा करना ही करना है। लेकिन श्रद्धा भाव पूरा हो तो इनमें से कोई भी सामग्री नहीं है तब भी आप भगवान शिव की आराधना कर सकते हैं। स्वच्छ जल से भगवान शिव को प्रसन्न कर सकते हैं। सबसे पहले आत्मा की शुद्धि, मन की शुद्धि हो, इसके बाद भगवान शिव के पास जाकर के अपने को समर्पित कर दीजिए, अपनी बुराइयों को समर्पित कर दीजिए, भगवान शिव से क्षमा याचना कर लीजिए। जो भी आपसे भूल हुई हो, गलती हुई हो, भगवान शिव उसकी माफ़ी जरूर दिलाते हैं और जीवन में सफलता और तरक्की दिलाते हैं। आपके मन को प्रसन्नता होगी, खुशी होगी और जीवन में आप आगे बढ़ पाएंगे। एक बार प्रेम से बोलिए ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। तो ऐसी ही जानकारीपूर्ण वीडियो इस चैनल के माध्यम से हम लेकर के आते रहते हैं। ऐसी जानकारीपूर्ण वीडियोज के लिए चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, ताकि सभी को वीडियो मिल सके। आप देख रहे हैं JIWAN JINE KI KLA spiritual channel. फिलहाल इस वीडियो से विदा लेते हैं, जुड़ेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। लेकिन आप सभी अपना वैल्यूएबल कमेंट करना मत भूलिए।
ज़रूर कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। साथ ही साथ ओम नमः शिवाय तो ज़रूर ही लिखिएगा कमेंट में। मिलते हैं आपसे नई वीडियो में। हमसे जुड़े रहने के लिए, वीडियो को अंत तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद।